हेलो दोस्तों आज मैं हूँ दुबवेट टेंपल में और आपको मैं आज दिखाने वाला हूँ दुबवेट टेंपल जहां पे कि आपको फूजा की सारी सामगरी मिल जाती है दोस्तों ऐसे मार्किट तो वैसे दुबई में बहुत कम है और जो ये मार्किट है यह है बर्दुबई में और यहां का नाम है दुबई टैमपल और इधर एक सिपजी का मंदिर भी है जहां पर कि मैं आज आपको लेके जाने वाला हूं और मुझे पता नहीं कि उसकी टाइम क्या है तो किसी से पता करके आपको फिर बताते हैं कि कितने बज़े मंदिर ओपन होता है तो गाइस जो मंदिर है यहाँ पर सिभ जी का वो बोल रहे हैं कि साड़े छे बज़े खुलता है तो चले तब लिए तक आपको दिखाते हैं आगे मार्केट गाएस मैंना आपको यहां का जो ए ऊन्हाख़ से यहां दिखाया जो कि डेरा दूबबई टैंफल्स है यदर का मार्केट दिखाय去了 लेकिन मंदिर के अंदर आपको नहीं लेके घया हमें क्योंकि मंदिर जो ओपन है वो साड़े च्छे बजे ओपन होता है कि पंडी जी दाजा बांद रहे हमें योगसिंदे पुरु अंदर आपनाम से वैंदे उलेकि वनापनी वैंदेनो मंदिर श रुट्य मंदिर ओ कि नहीं ऑपन हो अदर 2 सुरत, अकिने वता बीकितने ओपन होता है तो गाइस अभी मैं जा रहा हूँ सीम मंदिर में तो चली आपको लेके चलते हैं आज सीम मंदिर में और दिखाते हैं आपको की दुबई में जो सीम मंदिर है तो अभी बंदे छे बजे खुलता है तो यहां पर पुजारी जी मिले थे उन्होंने बोला छे बजे तो बड़ा वाला मंदिर खुलेगा भी एक चोटा मंदिर आगे है आप वहां जाके दर्शन कर सकते हैं तो चली हम चले उसी तरह भी गलियों में चले लेके चलते हैं आप अब यह हैं कि अधर शिव जी का मंदिर का पर चोटा वाला जो इधर बोले चैक तो छे बजे खुलता है एक इस साइड मंदिर बताएं कंधर मंदर दुखान के इस साइड इस है कोई मंदिर 100 यहां तो चले उस सइड बता रहे हैं है कि ऑग्डियंस वहाँ प्रॉप आप से पूंचा उन्होंने बौला इस साइड जा नहा है तो चली हम जा रहे साहिश जय और आपको आपको आज इसे वीडियो में दर्शन तो चलिए वीडियो में बने रहिए दोस्तों आप इन गलियों को देखे कैसी जबर्दस जबर्दस गलिया है इधर जो की बढ़ दुबई टेंपल इदर का नाम है और आप देख सकते हैं West Chang于 को वेल्कम में दुबारा मिले है तो यह सर अमें दीखेओं अपने आप देख सकते है इदर गली है बाकी गली यह है और मेरे साथ ये दो दोस्तों हो रहे हैं और यहां पर देख सकते हैं आप यहां पर सौप यहां पर आपको पूजा की सामगरी यहां पर मिल जाएगी रोगे ले करें लेकर चलतेयों आपको कई घैस मैं भी एक सौğप में आ रहा हूँ यहां पर आपको दिखाता हूं कुछ श्रांच बेंडीं देखिये दिए हैं आप देख सकते हैं हिए यहां पर जो है आपको मूर्तिया मिल जाएगी बहुत सारे देखनों को मिल जाएंगे क्योंकि जो यहां पर लोग आते हैं वो इनको खाने के लिए चारा देते हैं इसलिए इनका क्राउड यहां पर बहुत चाहरा रहता है और इस वीडियो में आपको मंदीर तो नहीं दिखा पाया क्योंकि मंदीर जो है वो खुलता है साड़े छे बजे और अब जो टाइम हो रहा है वो हो रहा है सामके चार तो मंदीर में आपको किसी दूसरी वीडियो में जरूर दिखाऊंगा और तब तक अगर आपको यह इले बार